Hello friends, reasoning and computer class में आपका स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आपकी इसकी वीडियो जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है आप लोगों के लिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जो एमसीसी ने डिक्लेयर किए हैं वो सारे के सारे नोटिफिकेशन यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, अभी भी एमसीसी ने दोस्तों बच्चों को एमबीबीएस की सीटें अलोकेट की हैं। किस कैटेगरी में बच्चों को अलोकेट हुई है और क्या कैटेगरी है जिसकी काफ़ी कम कट ऑफ होने के बाद भी बच्चों का अलोकेशन मिल गया है। तो गाइज ये वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखना, क्योंकि आपको अपनी अपडेट इसमें देखने को मिलेगी। उसके साथ फ्रेंड्स मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं MHT CET exam की, तो दोस्तों आपके लिए Unacademy लाया daily twenty T twenty free practice test paper for MHT CET। So मतलब दोस्तों आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट Unacademy आपके लिए लेके आया है, इसमें आपका कोई चार्ज नहीं लगने वाला। ये है daily T twenty free practice test papers जो फॉर MHT CET। और दोस्तों आपको बता देना चाहता हूँ कि जो ये है ये ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर से स्टार्ट हो, हो गया था और अभी तक ये चल रहा है। तो फ्रेंड्स अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो MHT CET exam की और आपको free of cost Unacademy provide कर रहा है, there is no money you need to pay guys, और आपको सिर्फ और सिर्फ Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है और daily T twenty free practice test attempt करने हैं MHT CET के। तो दोस्तों जो ये पेपर होते हैं इनका बहुत अच्छा स्टैंडर्ड होता है और ये आपकी हेल्प करेंगे Unacademy के थ्रू MHT CET को क्रैक करने में। गाइज ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आज ही जाके Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करें और दोस्तों इस फ्री प्रैक्टिस टेस्ट पेपर को ज्वाइन करें। दोस्तों इसमें जो टोटल क्वेश्चन जो पेपर थे, टेस्ट थे वो थर्टी एट थे और दोस्तों ये सेवन पी एम स्टार्ट होता है। तो आप daily T twenty free test जो प्रैक्टिस टेस्ट पेपर है उसको ज्वाइन कर सकते हो फ्रेंड्स। इसका शेड्यूल आपके सामने स्क्रीन पे है कि जैसे कि आप देख सकते हो नवंबर से स्टार्ट था, उसके बाद week two, week three, week four, week five, six, seven, eight and दोस्तों आप वीक नाइन ज्वाइन कर सकते हो जो कि 18 जनवरी से 24 जनवरी के बीच में है, जिसमें आपको दो टेस्ट दे, देने को मिलेंगे। एंड गाइज ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको कोई पैसा नहीं देना है। तो मैं सभी बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आज ही Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करें और लर्निंग ऐप इंस्टॉल करके जो फ्री ऑफ कॉस्ट चीज़ आपको जो Unacademy प्रोवाइड कर रहा है इसको ज्वाइन करें। उसके बाद दोस्तों अभी तक अगर आपने Unacademy Plus का subscription नहीं लिया तो आप ले सकते हैं Unacademy Plus का subscription. गाइस एक ऐसा subscription होता है जिसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा फायदे होते हैं। आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर्स, आपके बैचेज में आपकी पढ़ाई होती है, आपके कोर्सेज होते हैं, 350 प्लस कोर्सेज आपको Unacademy Plus subscription पे मिलते हैं। उसके बाद 2000 प्लस आपके लेसन्स होते हैं गाइस। और दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप subscription ले लेते हो Unacademy Plus का subscription तो इसके अंदर सब कुछ कवर है, चाहे आपकी टेस्ट सीरीज हो, आपके बैचेज हो, लाइव क्लासेज हो, डाउट क्लियरिंग सेशन हो, मॉडल पेपर हो, क्विजेज हो, जितनी भी सारी चीज़ें दोस्तों एक ही पैकेज के अंदर कवर होती है। तो मैं सभी बच्चों से बोलूँगा कि आज ही जाके Unacademy Plus का subscription लें और जो बच्चे लेना चाहते हैं वो नीचे कमेंट बॉक्स में अपना नंबर दे ताकि मैं उससे कॉन्टैक्ट कर सकूं। तो दोस्तों ये जो प्लान है वो best plan for MHT CET 2021 आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है कि ट्वेल्व मंथ का प्लान चौदह हज़ार आठ सौ पचास रुपये, सिक्स मंथ का प्लान बारह हज़ार एक सौ पचास रुपये और दोस्तों ये बैचेज है वो एवरी मंडे से स्टार्ट हो जाते हैं, तो जो भी बच्चे Unacademy Plus का subscription लेंगे उनके लिए दोस्तों बहुत ही सस्ता ये प्लान Unacademy आपको प्रोवाइड कर रहा है। आप सिक्स मंथ की नो कॉस्ट ईएमआई तक भी आप ले सकते हो कि जैसे कि आपको अगर आप देखो कि अगर आप सिक्स मंथ का लेते हो तो दोस्तों बारह हज़ार एक सौ पचास में आपको सिक्स मंथ के लगभग दो हज़ार रुपये पर मंथ पड़ेगा। तो दो हज़ार रुपये पर मंथ आपके लिए बहुत ज़्यादा सस्ता है फ्रेंड्स। और आप अगर मेरा Referral Code यूज़ करोगे जो कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है RC2020, तो आपको फ्लैट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा गाइस। तो आपको सिर्फ करना क्या है, आपको Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है और उसके बाद दोस्तों जो नीचे वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा उस डिस्क्रिप्शन पे लिंक पे क्लिक करके आज ही आप Unacademy का जो आइकॉनिक प्लस subscription है उसको ले ले और मेरा Referral Code यूज़ करके फ्लैट टेन परसेंट का डिस्काउंट ले, that is RC2020। और जो बच्चे फ्री क्विजेज ज्वाइन करना चाहते हैं उन, उनके लिए दोस्तों जैसे आप Unacademy लर्निंग ऐप इंस्टॉल करो तो आप मेरा Referral Code यूज़ करना RC2020, तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ये सारी चीज़ें मिलेंगी। उसके साथ साथ subscription पे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो जो subscription के पैकेज है उस पर आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट, और दोस्तों जो फ्री प्रोडक्ट है उनको अनलॉक करने के लिए भी आप मेरा सेम Referral Code यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं सभी बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आज ही जाके Unacademy का आइकॉनिक subscription ले, और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं, मैं आपसे कॉन्टैक्ट कर लूँगा। तो सबसे पहली अपडेट दोस्तों मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो दोस्तों एमसीसी का एक नोटिस आया जिसके अंदर मैं आपको बता देना चाहता हूं कि कुछ बच्चों का नाम आया, इन बच्चों को एमबीबीएस का एलोकेशन मिल गया है और दोस्तों इनको गवर्नमेंट कॉलेज का एलोकेशन मिला है। तो ये बहुत अच्छी न्यूज़ है। और ये किस कोटा के बच्चे मैं आपको बता देना चाहता हूँ। तो दोस्तों इस बार हुआ था कोविड नाइन्टीन, कोविड नाइन्टीन की वजह से एक कोविड कोटा था जिसके अंदर कुछ सीटें रिजर्व थी एमसीसी की, पाँच एमबीबीएस सीटें। तो दोस्तों ये उन लोगों के लिए जो चिल्ड्रंस ऑफ कोविड वॉरियर्स है, उन बच्चों के लिए दोस्तों एमसीसी ने ये बताया था। तो इसमें कोविड वॉरियर्स में जो बच्चे आ रहे थे उन बच्चों के लिए दोस्तों एमसीसी ने जो एलिजिबिलिटी फॉर्म फिलअप कराया था और फाइनली जो बच्चे शॉर्ट लिस्ट हुए आप देख सकते हो। तो जिन बच्चों ने भी कोविड वॉरियर कोटा में अप्लाई किया था उनके लिए दोस्तों बहुत अच्छी न्यूज़ है कि आप देख सकते हो कि जो जो भी जैसे कि आपको यहाँ पे झारखंड का एक स्टूडेंट है, पुणे का स्टूडेंट है, फिर झारखंड का स्टूडेंट है, मेरठ का, पुणे का एंड गुजरात का। तो ये सारे बच्चों के यहाँ पाँच बच्चे छः बच्चों के नाम आए हैं। इन सब बच्चों के नीट के रोल नंबर, उसके बाद आप एआईआर देखिए दोस्तों कितनी कम रैंक पे बच्चों को एमबीबीएस मिला है, पचपन हज़ार सात सौ अस्सी रैंक पे बच्चों को एमबीबीएस मिला, seventy six thousand seven hundred twenty nine पे बच्चे को एमबीबीएस मिला, एक लाख सत्रह हज़ार सात नौ सौ बहत्तर, मतलब एक लाख से ऊपर रैंक पे दोस्तों झारखंड के बच्चे को एमबीबीएस का एलोकेशन मिला कोविड कोटा की वजह से। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो मेरठ का जो स्टूडेंट था उसको sixty six lakh sixty one thousand five hundred seventy two पे बच्चे को कॉलेज मिला, जीएमसी हल्द्वानी उत्तराखंड का। उसके बाद दोस्तों जो अनुष्का पाटिल स्टूडेंट है उसे पुणे महाराष्ट्र में six lakh seventy six thousand two hundred eighteen पे मिला और दोस्तों उसके साथ साथ आठ लाख दो हज़ार दो सौ तिहत्तर रैंक पे बच्चों को मिला। तो ये बहुत अच्छी न्यूज़ है, जिन बच्चों को एमबीबीएस नहीं मिल रहा था उनको कोविड कोटा के वार्ड ऑफ कोविड कोटा में मिल गया है। और दोस्तों उन्होंने साफ साफ यहाँ पे पूरी चीज़ें यहाँ पे बता दी है। उसके साथ साथ दोस्तों एक नया नोटिस यहाँ पे दिया है कि As one seat from M M E under central pool was vacant, the waited list candidate Nimawant Om Sunil Kumar was allocated MBBS seat in Rajendra Institute of Medical Science Ranchi Jharkhand में after due to approval from the competent authority. तो इसमें से जो पांच सीटें थी और एक सीट जो बच्चे की ऐड कर दी गई है वो सब कुछ यहाँ पे बता दिया गया है दोस्तों। तो आप देख सकते हो किस कितनी कम रैंक पे बच्चों को एमबीबीएस का मिला, वो भी कोविड कोटा के अंदर। दोस्तों अगर आपका इसका नाम है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करना कि आपका इसमें नाम है। तो ये है एमसीसी का नोटिस जो मैंने आपको यहाँ पे दिखाया। अब चलता हूँ अगली अपडेट के ऊपर फ्रेंड्स। अगली अपडेट दोस्तों सीट मैट्रिक्स है बीडीएस कोटा के लिए। तो आपको बता देना चाहता हूं कि एमसीसी ने जो भी बीडीएड के गवर्नमेंट कॉलेज है, ईएसआईसी और आईपी यूनिवर्सिटी के इंश्योर्ड पर्सन्स के ओपन सीट्स में, तो ईएसआईसी कोटा में दोस्तों बीडीएस का जो जिन जिन बच्चों का लोकेशन हुआ है यहाँ पे बता दिया गया है। तो आईपी यूनिवर्सिटी से एक बच्चे का दिल्ली स्टेट से दोस्तों बीडीएस में एलोकेशन हुआ है एसटी कैटेगरी में। उसी प्रकार ईएसआई के दो जो कर्नाटका कॉलेज के, कर्नाटका के ईएसआईसी डेंटल कॉलेज में बच्चों का गुलबर्गा का जो कॉलेज है उसमें एलोकेशन मिला है। तो टोटल चार बच्चों का लोकेशन बीडीएस कैटेगरी में आया है। तो दोस्तों ये seat matrix for mop up round, तो जो मॉपअप राउंड में बची हुई वैकेंट सीटें थी और जो ईएसआईसी और आईपी कोटा था उससे जिन बच्चों का नाम आया वो आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि किस कोर्स कैटेगरी और डेंटल का इनको एलोकेशन हुआ बीडीएस का। तो ये चार बच्चे जो मॉपअप राउंड है बीडीएस का उसमें सेलेक्ट हो चुके हैं। उसके साथ साथ दोस्तों एमसीसी ने सीट मैट्रिक्स जारी किया है। तो जो बच्चे बीडीएस की मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट कर रहे हैं डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ में, उनके लिए दोस्तों एमसीसी ने अनाउंसमेंट कर दिया। आप देख सकते हो seat matrix for second mop up round UG 2020 BDS deemed university. तो जो बच्चे बीडीएस के अप्लाई कर रहे थे मॉपअप राउंड में डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ में, उसमें सीट मैट्रिक्स यहाँ पे आ चुका है। तो आप देख सकते हो कि गुजरात स्टेट में दोस्तों जो, जो के एम शाह डेंटल कॉलेज है उसमें जनरल की सत्रह सीटें खाली हैं। के एम शाह डेंटल कॉलेज गुजरात में दोस्तों अगर आप देखें बीडीएस की ट्वेंटी नाइन मैनेजमेंट सीटें की खाली, जैन माइनॉरिटी की सत्रह सीटें हैं। उसी प्रकार हरियाणा में सीटें वैकेंट है। कर्नाटका में आप देख सकते हो बहुत सारी सीटें वैकेंट है बीडीएस में अभी। महाराष्ट्र में अगर आप बात करो तो महाराष्ट्र में बीडीएस की forty six, seventy two, three, BDS general category की थर्टी वन और बीडीएस की जनरल में ट्वेंटी वन सीटें खाली है। मैनेजमेंट कोटा की सीटें आपको सामने डीम्ड यूनिवर्सिटी में यहाँ पे दिखाई जा रही है। उसी प्रकार उड़ीसा में, पौंडीचेरी में और तमिलनाडु में आपको ये सीटें यहाँ पे बताई गई है। उसके बाद दोस्तों अगर हम अगर बात करें उत्तर प्रदेश में भी बीडीएस की जनरल में थर्टी टू सीटें खाली है, संतोष डेंटल कॉलेज है उसमें। उसके बाद दोस्तों गुजरात में बात करें तो के एम शाह मेडिकल कॉलेज में, हरियाणा में दोस्तों रचना जो डेंटल मानव रचना जो कॉलेज है उसमें बीडीएस की पाँच सीटें खाली है उस जनरल कैटेगरी की। उसी प्रकार दोस्तों कर्नाटका में खाली है, महाराष्ट्र में खाली है, उड़ीसा में और तमिलनाडु में। तो टोटल नाइन सिक्सटी टू, नौ सौ बासठ सीटें बीडीएस की खाली है। तो जो भी बच्चे बीडीएस की मॉपअप राउंड में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि अभी भी दोस्तों मैनेजमेंट कोटा और दोस्तों डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ में नौ सौ बासठ सीट के अप्रॉक्स खाली है बीडीएस की। तो जो बच्चे बीडीएस के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। मैं इस जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं इनको अपने Telegram channel NEET exam news पे शेयर कर दूंगा, आप वहां से इनको डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी अपडेट अभी तक के एमबीबीएस और बीडीएस की एमसीसी की जो मैंने आपके साथ शेयर की। मिलता हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए all the best for your counselling and results.